नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि UPPSC के द्वारा आयोजित जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा, जो कि 19 सितंबर को यह परीक्षा आयोजित होना है, और जो लोग जीआईसी आश्रम पद्धति प्रवक्ता परीक्षा का फॉर्म भरे होंगे उनका एग्जाम 26 सितंबर को होगा। तो इन दोनों ही परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश स्पेशल में। तो इसमें हम लोग देखेंगे उत्तर प्रदेश का प्रमुख वस्तुओं के उत्पादन में स्थान एवं अन्य महत्वपूर्ण आंकड़े इस वीडियो में दिए गए हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश का सकल राज्य मूल्यवर्धन में द्वितीयक क्षेत्र का योगदान कितना रहा है। तो द्वितीय क्षेत्र में योगदान रहा है छब्बीस दशमलव आठ प्रतिशत, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में उत्तर प्रदेश के सकल राज्य मूल्यवर्धन अस्थायी दो हज़ार ग्यारह बारह मूल्यों पर द्वितीय क्षेत्र की वृद्धि दर क्या थी? तो वृद्धि दर था आपका छः दशमलव छः प्रतिशत, सी विकल्प से हो जाएगा यहाँ। तीसरा क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में उत्तर प्रदेश के द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत विनिर्माण क्षेत्र की वृद्धि दर अस्थायी मूल्यों यानी कि दो हज़ार ग्यारह बारह पर कितनी रही है? तो यह रहा है माइनस तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। चौथा प्रश्न है आपका, वित्तीय वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह में उत्तर प्रदेश के सकल राज्य मूल्यवर्धन में द्वितीय क्षेत्र का योगदान कितना था? तो छब्बीस दशमलव सात प्रतिशत था, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। पांचवा प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में उत्तर प्रदेश का विनिर्माण औद्योगिक उत्पादन सूचकांक था कितना? तो यह था एक सौ अठारह, यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और छठवां प्रश्न है, वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस की अपेक्षा उन्नीस बीस में उत्तर प्रदेश के औद्योगिक उत्पादन सूचकांक की वृद्धि दर कितनी थी? तो minus four point five percent था, सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के अंतर्गत न्यूनतम आयु के बेरोजगार व्यक्तियों को स्वरोजगार से जोड़ना प्रस्तावित है। तो यह प्रस्तावित है आपका अठारह वर्ष के व्यक्तियों को, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। आठवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जनपद एक उत्पाद योजना किस वित्तीय वर्ष से प्रारंभ की गई? तो यह दो हज़ार सत्रह अठारह से शुरू किया गया था, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की एक जनपद एक उत्पाद योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के कितने जनपदों यानी कि जिलों को शामिल किया गया? तो सभी जिलों को शामिल किया गया, यानी कि उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं? पचहत्तर, उन सभी को शामिल किया गया इसमें। दसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का अमरोहा जनपद किस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है?
तो यह वाद्य यंत्र यानी कि ढोलक के लिए प्रसिद्ध है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का अयोध्या जनपद किस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है? तो अयोध्या गुड़ के लिए फेमस है, ये ऑप्शन सही होगा। बारह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद कांच से निर्मित उत्पादों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह फिरोजाबाद, फिरोजाबाद कांच से निर्मित सामानों के लिए प्रसिद्ध है। और तेरह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद हींग के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह हाथरस, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का गोरखपुर जनपद किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह टेराकोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश का मैनपुरी जनपद किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो मैनपुरी है तारकसी कला के लिए, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। सोलह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित हस्तशिल्प पेंशन योजना के अंतर्गत हस्तशिल्पियों को कितनी राशि पेंशन स्वरूप दी जाती है? तो यह दिया जाता है दो हज़ार रुपये, सी विकल्प सही हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित मुख्यमंत्री हस्तशिल्प पेंशन योजना के अंतर्गत चयनित हस्तशिल्पियों को प्रति माह कितनी राशि पेंशन के रूप में दी जाती है? तो पाँच सौ रुपये दिया जाता है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है कि विशिष्ट हस्तशिल्प प्रादेशिक पुरस्कार योजना के अंतर्गत राज्य हस्तशिल्प पुरस्कार के अंतर्गत हस्तशिल्पी को कितनी राशि पुरस्कार स्वरूप दी जाती है? तो यह दिया जाता है पैंतीस हज़ार रुपये, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत के कुल आम उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है? तो लगभग बीस दशमलव आठ छः प्रतिशत है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। बीसवां क्वेश्चन है, भारत के कुल आलू उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है आलू के उत्पादन में, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत के कुल आलू उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना प्रतिशत है? तो प्रतिशत में पूछा गया है यहाँ पे तीस दशमलव तीन दो प्रतिशत होगा सही, सी विकल्प। और अगला क्वेश्चन है कि भारत के कुल अमरूद उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है? तो उत्तर प्रदेश का योगदान है बाईस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के कुल अमरूद उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो पहला स्थान है उत्तर प्रदेश का, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की आबादी का लगभग कितना प्रतिशत कृषि व संबद्ध क्षेत्र से जुड़ा हुआ है? तो सत्तर प्रतिशत आबादी उत्तर प्रदेश का लगभग जो है कृषि एवं संबद्ध क्षेत्रों से जुड़ा हुआ है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न है, वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में भारत के कुल फल उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान रहा है? तो यह रहा है लगभग दस दशमलव आठ शून्य प्रतिशत, सी विकल्प सही हो जाएगा। भारत के कुल सब्जी उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान लगभग कितना प्रतिशत है?
तो यह है पंद्रह दशमलव तीन छः प्रतिशत, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और भारत में सब्जी उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो उत्तर प्रदेश का इस समय दूसरा स्थान हो गया। पहले उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर था, लेकिन वर्तमान में यह दूसरे स्थान पर हो गया है। पहला स्थान है पश्चिम बंगाल का। तो ये याद रखिएगा, सब्जी के उत्पादन में पूछा जाए पहला स्थान किस राज्य का है? पश्चिम बंगाल का। उत्तर प्रदेश का इसमें दूसरा स्थान हो गया है। अब अट्ठाईसवां प्रश्न है, भारत में आलू उत्पादन में उत्तर प्रदेश के बाद द्वितीय स्थान किस राज्य का है? तो पश्चिम बंगाल का दूसरा स्थान है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। एकीकृत बागवानी विकास मिशन परियोजना में केंद्र सरकार का अंश कितना प्रतिशत है? तो यह है साठ प्रतिशत, ये विकल्प सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2017 अधिसूचित होने की तिथि से आगामी कितने वर्षों के लिए प्रभावी है? तो यह पाँच वर्षों के लिए प्रभावी है, ये विकल्प सही हो जाएगा। और इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में खाद्य प्रसंस्करण का स्तर लगभग कितना प्रतिशत है? तो दस प्रतिशत है यह। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण का स्तर लगभग कितना है? तो अभी आपने देखा भारत में खाद्य प्रसंस्करण का स्तर कितना है, तो दस प्रतिशत, और उत्तर प्रदेश में छः प्रतिशत है। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के कुल फल उत्पादन में आंध्र प्रदेश का लगभग कितना प्रतिशत योगदान है? तो यह है पंद्रह दशमलव छः तीन प्रतिशत, ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और भारत के कुल सब्जी उत्पादन में पश्चिम बंगाल का लगभग कितना प्रतिशत योगदान है? तो पश्चिम बंगाल का योगदान है पंद्रह दशमलव शून्य दो प्रतिशत, ये विकल्प सही हो जाएगा। पैंतीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद घुंघरू, घंटी एवं पीतल उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है आपका एटा जनपद, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। वैसे पीतल निर्मित उत्पाद के लिए जो है मुरादाबाद जनपद फेमस है, और जो है पीतल की मूर्तियों के लिए है मथुरा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि जनपद कौन सा है उत्तर प्रदेश का घुंघरू, घंटी और पीतल उत्पादों के लिए उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो एटा हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है आपका, वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश के सकल घर सकल राज्य घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना था? तो यहाँ पे बी ऑप्शन से हो जाएगा उनचास दशमलव सात प्रतिशत। और वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश के सकल राज्य मूल्यवर्धन अस्थायी मूल्यों जो कि 2011-12 के अनुसार में सेवा क्षेत्र का योगदान था, तो पचास दशमलव दो प्रतिशत था यह, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश में सेवा क्षेत्र की वृद्धि दर अस्थायी मूल्यों 2011-12 पर कितनी रही? तो ये रहा है आपका सात दशमलव सात प्रतिशत, सी विकल्प सही हुए यहाँ पे। उनतालीसवां क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में कौन सा उप क्षेत्र सम्मिलित नहीं है? तो इसमें खनन एवं उत्खनन सम्मिलित नहीं है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चालीसवां प्रश्न है, विश्व में यात्रा एवं पर्यटन क्षेत्र के संदर्भ में भारत का कौन सा स्थान है?
तो भारत का स्थान है इसमें सातवां, सी विकल्प सही हो जाएगा। और इकतालीस नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 प्रख्यापित होने की तिथि से कितने वर्षों के लिए प्रभावी रहेगी? तो ये पाँच वर्षों के लिए प्रभावी रहेगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। बयालीसवां प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश के सकल मूल्यवर्धन में अस्थावर संपदा, आवास गृहों का स्वामित्व तथा व्यावसायिक सेवाएं उपक्षेत्र का योगदान रहा है। तो पंद्रह दशमलव एक प्रतिशत योगदान रहा है, सी विकल्प सही हो जाएगा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश का सकल मूल्यवर्धन में वित्तीय सेवाएं उपक्षेत्र का योगदान रहा तो तीन दशमलव चार प्रतिशत रहा। वर्ष 2016 में पर्यटन क्षेत्र के अंतर्गत कुल पर्यटकों और घरेलू पर्यटकों के संदर्भ में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो उत्तर प्रदेश का इसमें स्थान है दूसरा, बी विकल्प सही हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 के अंतर्गत भारत में उत्तर प्रदेश को कब तक सर्वाधिक पसंदीदा पर्यटन स्थल बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो यह 2023 तक लक्ष्य रखा गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और छियालीस नंबर क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2019-20 में उत्तर प्रदेश में तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत लोक प्रशासन एवं रक्षा उपक्षेत्र की वृद्धि दर अस्थायी मूल्यों 2011-12 पर कितनी थी? तो यह था बारह प्रतिशत, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में एक जनपद एक उत्पाद यानी कि ODOP के अंतर्गत कौन सा जिला काला नमक चावल के लिए प्रसिद्ध है? तो वो है आपका सिद्धार्थनगर जनपद, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अभी हाल ही में सिद्धार्थनगर जनपद में काला नमक चावल महोत्सव भी मनाया गया है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में एक जनपद एक उत्पाद योजना के अंतर्गत कौन सा जिला या जनपद खेल सामग्री के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है मेरठ जनपद, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में रक्षा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए पाँच से नौ फरवरी 2020 तक डिफेंस एक्सपो का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो यह लखनऊ में आयोजित किया गया था, ये विकल्प सही हो जाएगा। और अंतिम क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में एक जनपद एक उत्पाद योजना के अंतर्गत इत्र उत्पादन के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो वह है कन्नौज, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। तो दोस्तों ये था आपका उत्तर प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, जो कि कुछ आंकड़े इसमें दिए गए थे और कुछ में जो है प्रमुख उत्पादन में स्थान था उत्तर प्रदेश का। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।